इस वीडियो में मैं आप लोगों को Van peace umbrella suit ki cutting और stitching करना बताऊंगी, जिसके लिए मैं इस फैब्रिक को यूज़ कर रही हूँ। पहले जो है फैब्रिक को अच्छा से खोलते हुए फोल्ड करना है, टू फोल्ड में करना है। इस तरह से इसको पहले अच्छा से बिछा ले। इनके बाद जो है इसको फिर टिकॉन में फोर फोल्ड करें। देखिए ये जो है टू फोल्ड है, ये ओपन वाला एरिया है। ओपन वाला एरिया एरिया को मिलाते हुए इस तरह से एक कॉर्नर को पकड़ना है और दूसरे कॉर्नर के तरफ को इसको उठाते हुए सेट कर लेना है। इस तरह से कॉर्नर को इससे मिलाते हुए इसको फोल्ड कर लेंगे। इनके बाद जो है इधर ओपन वाला एरिया इधर को रखना है और फोल्ड वाला एरिया जो है वो अपने तरफ को रखना है। इनके बाद अब यहाँ पे हमें शोल्डर लेना है, तो शोल्डर मैं यहाँ पे सेवन इंच लूँगी। इस तरह से ऊपर वाला कॉर्नर के तरफ में सेवन इंच लेना है। इनके बाद जो है अब यही से नीचे के तरफ को हमें सेवन इंच आर्महोल के लिए लेना है। अब यहाँ पे जो है सेवन इंच में जो निशान लगाया है यही से नीचे में फिर एक स्ट्रेट लाइन दे देंगे, क्योंकि ये जो है बस्ट के लिए निशान आएगा। और यहाँ पे आर्महोल वाला जो निशान बनाए थे सेवन इंच लिए थे, इसको भी इस तरह से बॉक्स को बना लेना है। देखिए इस तरह से बॉक्स को बना लेंगे। इनके बाद अब जो है यही से नीचे की तरफ फिर एक सेवन इंच पे निशान लेंगे। ये जो है कमर के लिए आएगा। इस तरह से कमर के लिए ले लेना है। फिर यहाँ पे भी एक स्ट्रेट लाइन को दे देना है। इस तरह से मिलाते हुए फिर एक स्ट्रेट लाइन दे देंगे जो हम लोग का कमर के मेजरमेंट में आ जाएगा ये।
अब जो है हमें बस्ट के लिए निशान लगाना है। जितना भी आपका बस्ट का साइज है इसको फोर से फोर फोल्ड कर लेना है। मेरा है यहाँ पे बत्तीस इंच, जिसको चार हिस्सा करने से यहाँ पे होगा आठ इंच, तो यहाँ पे आठ इंच पे निशान लगाएंगे। इनके बाद सेम यही प्रोसेस से हमें कमर में लगाना है। जैसे कि मेरा कमर है यहाँ पे अट्ठाईस इंच, अट्ठाईस को इसी तरह से फोर फोल्ड करेंगे तो आएगा यहाँ पे सात इंच और दो इंच एक्स्ट्रा के मार्जिन के लिए ले लेंगे कमर में भी और बस्ट में भी। और इस लाइन को जो है इस तरह से इस लाइन से मिला लेना है। देखिए इस तरह से लाइन को मिला लेंगे। इनके बाद जो है यहाँ पे देखिए दिखाई नहीं पड़ता, इसलिए मैं लाइन को डिप कर लेती हूँ।
और अब जो है यहाँ पे सूट का लेंथ ले लीजिएगा, जितना भी आपको लेंथ रखना है इसी हिसाब से आप लेंथ ले लीजिएगा। मैं यहाँ पे जो है चौवालीस इंच लेंथ रखूँगी। इस तरह से चौवालीस इंच पे लेंथ रखना है। इनके बाद फिर इंची टेप को ऊपर में रखते हुए जितना भी आएगा इसी तरह से हमें राउंड का शेप को दे देना है। देखिए इस तरह से जो है राउंड का शेप अच्छा आएगा, इसीलिए इंची टेप को ऊपर से करते हुए यहाँ पे राउंड का शेप को देना है।
ताकि हमारा गोलाई जो है वो परफेक्ट आए। नहीं तो कभी कभार जो होता है वो गोलाई हम लोग का टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, कहीं कपड़ा ज़्यादा और कहीं कपड़ा कम हो जाता है। इसीलिए जो है आप ऊपर से हमेशा लेंथ को लीजिएगा ताकि जो है इसमें गोलाई का शेप बिल्कुल ही अच्छा आता है। तो देखिए मैं यहाँ पे गोलाई को दे चुकी हूँ। इनके बाद फिर इस तरह से अब हमें सूट का जो है वो घेर चाहिए। तो घेर के लिए इस तरह से इंची टेप को रखेंगे कोने से पकड़ते हुए इस तरह से, फिर यहाँ पे भी मार्किंग को कर लेंगे। देखिए इस तरह से जितना भी आपको घेर चाहिए इसी हिसाब से रख लीजिएगा। अब जो है यहाँ पे नीचे का, नीचे में जो है मार्किंग को कर लिए हैं। अब आर्म होल के लिए हमें मार्किंग को करना है। तो इस तरह से पहले अच्छा से सेट करते हुए अब आर्म होल का मार्किंग को करेंगे। तो आर्म होल का मार्किंग के लिए बैक के लिए डेढ़ इंच पे इस तरह से निशान को लगाते हुए आर्म होल का शेप को दे देंगे। देखिए ये डेढ़ इंच पर लगाए हैं और हाफ इंच करते हुए फ्रंट के लिए ले दे देंगे। जैसे कि जितना भी हम लोग का बैक आएगा ना, इससे हाफ इंच अंदर की तरफ करना है हमें फ्रंट के लिए। फ्रंट हम लोग का हाफ इंच अंदर ज़्यादा कटेगा। तो इस तरह से कट कर लेंगे पूरे सूट को। तो देखिए पूरे को कट कर लिए हैं और अब जो है यहाँ पे नेक के लिए कट करेंगे। नेक की चौड़ाई जो है वो तीन इंच लेंगे और लंबाई जो है वो करीब चार से पाँच इंच लेंगे। आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। मैं यहाँ पे पाँच इंच लूँगी। फ्रंट बैक में दोनों ही सेम रखूँगी। आप डिज़ाइनर नेक भी रख सकते हैं, जिस तरह का नेक पहनना चाहे आप। तो इस तरह से नेक को जो है बॉक्स में बना लेना है। देखिए इस तरह से इनके बाद जो है राउंड शेप को दे देना है। तो मैं राउंड शेप को भी दे दूँगी और नेक को भी काट के जो है वो निकाल लेंगे। इस तरह से काट के निकाल लेंगे और यहाँ पे जो है हाफ इंच डाउन करते हुए हमें सूट को कट करना है। इससे जो है हाफ इंच ज़्यादा काटेंगे ना तो हम लोग का शोल्डर बार बार नहीं गिरेगा, इसलिए हाफ इंच ज़्यादा काट लिए। अब जो है इससे बैक पार्ट को हटा लेना है और फ्रंट पार्ट में जो हाफ इंच ज़्यादा कट मतलब मार्किंग किए थे इसको काट के निकाल लेना है। देखिए बैक पार्ट के हिसाब से फ्रंट पार्ट हम लोग का हाफ इंच कटेगा। और यहाँ पे सूट में नीचे की तरफ जो है इस तरह से आएगा, एक पार्ट जो है वो कम होगा तो हम लोग का बचा हुआ फैब्रिक को इसमें इस तरह से सेट करेंगे और जो शेप में हम लोग का सूट कटिंग हुआ है इसी हिसाब से हम इसको कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से बचा हुआ फैब्रिक से हम इसको रखना है और दो पार्ट को इसी तरह से काट के निकाल लेना है, क्योंकि दो सूट का दो पार्ट हम लोग का इसी तरह से कम आएगा। तो देखिए इस तरह से हमें पार्ट को निकाल लेना है।
और अब जो है नेक के लिए हमें स्ट्रिप निकालना है तो इससे भी बचा हुआ फैब्रिक से हमें इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, दोनों ही स्ट्रिप साथ में ही निकालेंगे। नेक के लिए जो बचा हुआ फैब्रिक जो काट के निकाले थे इसको इसके ऊपर में रखेंगे और और एज इट इज़ इसकी कटिंग को कर लेंगे। स्ट्रिप की चौड़ाई जो है वो करीब एक से डेढ़ इंच होगा। तो देखिए स्ट्रिप खोल के भी दिखाते हैं, इसकी चौड़ाई एक से डेढ़ इंच करीब है। और अब जो है स्लीव्स को निकालना है तो स्लीव्स के लिए भी जो बचा हुआ फैब्रिक है ना, इसी को यूज़ करेंगे। तो स्लीव्स के लिए भी फैब्रिक को फोर फोल्ड कर लेना है, जैसे सूट में हम लोग फोल्ड करते हैं इसी हिसाब से हमें स्लीव्स को भी फोर फोल्ड करना है। और यहाँ पे स्लीव्स का जो है वो लेंथ को लेना है, जितना भी आपको स्लीव्स का लेंथ चाहिए, बड़ा चाहिए तो बड़ा लीजिएगा, छोटा चाहिए तो छोटा लीजिएगा। इनके बाद अपना सूट को लेना है, सूट का आर्म होल को मेजरमेंट कर लेना है, जितना भी सूट का आर्म होल का मेजरमेंट आएगा। देखिए इस तरह से आर्म होल को इंची टेप को रखते हुए राउंड में हम लोग मेजरमेंट कर लेंगे। तो इस तरह से जितना भी आया है अब इधर को मार्किंग को करना है। तो यहाँ पे मेरा नौ इंच आया है, तो नौ इंच इस तरह से लेंगे और यहाँ पे लंबाई को इस तरह से पहले स्केल से यानी इंची टेप से आप स्ट्रेट लाइन को दे दीजिएगा। देखिए इस तरह से लाइन को दे दिए हैं। और अब जो है यहाँ पे लाइन को डिप कर लेते हैं ताकि आप लोग को ज़्यादा दिखाई पड़े। यहाँ पे हाफ स्लीव्स है तो मैं यहाँ पे ढाई इंच यहाँ पे लूँगी। देखिए इस तरह से हाफ इंच है, हाफ स्लीव्स है तो ढाई इंच लूँगी और इस तरह से जो है स्लीव का शेप को दे देना है। यहाँ पे बॉटम को लेना है, आपका जितना भी बॉटम है इसको आपको हाफ लेना है। जैसे कि मेरा है यहाँ पे दस इंच तो दस का हाफ होगा यहाँ पे पाँच इंच और दो इंच एक्स्ट्रा जो है वो मार्जिन के लिए आ जाएगा। इस स्लीव्स को भी कट कर लेंगे। देखिए यहाँ पे भी हम लोग का दो स्लीव्स निकलेगा। यहाँ पे बॉटम में जो हम लोग का परफेक्ट मेजरमेंट किए थे वहाँ पे कट लगा लेंगे पाँच इंच पे और एक कट जो है वो मिडिल में लगाएंगे ताकि सिलते वक्त याद रहेगा कि ये जो है हम लोग का स्लीव्स का मिडिल है। और यही से अंदर के तरफ हम लोग हाफ इंच करते हुए कट लगाएंगे, इस तरह से काट के निकालेंगे क्योंकि ये जो है ये फ्रंट के लिए आएगा। जैसे हम लोग सूट में हाफ इंच फ्रंट के लिए ज़्यादा कट किए थे आर्म होल में, ऐसा ही हमें स्लीव्स में भी हाफ इंच ज़्यादा करके कट करना है। और अब जो है स्टिच करना है, तो स्टिच करने के लिए जो नीचे में हम लोग एक्स्ट्रा फैब्रिक लिए थे जो कम पड़ गया था इसे इसके ऊपर में रखना है। देखिए इस तरह से सूट के ऊपर में रखेंगे, राइट साइड के ऊपर में, और इसमें जो है स्टिच को लगा लेंगे। तो देखिए स्टिच को लगा लिए हैं, दोनों ही पार्ट का आप लगा लीजिएगा। इनके बाद अब नेक में स्ट्रिप को लगाएंगे। जो स्ट्रिप निकाले हैं ना, इस स्ट्रिप को इसके ऊपर में इस तरह से रखना है।
राइट साइड के ऊपर में रखना है, रॉन्ग साइड के ऊपर में नहीं रखना है। राइट साइड के ऊपर में रखते हुए इसमें सिलाई को लगा लेना है। तो देखिए यहाँ पे किनारे में सिलाई को लगा लिए हैं, दोनों ही पार्ट में इसी तरह से सिलाई को लगा लीजिएगा। तो दोनों ही पार्ट में लगा लिए हैं। अब जो है शोल्डर को जॉइंट करना है। इस तरह से स्ट्रिप को स्ट्रिप से मिलाते हुए हमें यहाँ पे जॉइंट को जॉइंट से मिलाते हुए यहाँ पे इस तरह से इसको सिलाई को कर लेना है। देखिए राइट साइड को राइट साइड की ओर फेस करते हुए रखना है और इसमें सिलाई को लगाना है। तो देखिए यहाँ पे मैं सिलाई को लगा चुकी हूँ और यहाँ पे स्ट्रिप को दूसरी तरफ को फोल्ड कर लेना है। देखिए इस तरह से, और एक फोल्ड इस तरह से करते हुए आप कच्ची सिलाई को भी लगा सकते हैं या फिर आप अगर हैंड स्टिच देना चाहें तो हैंड स्टिच भी दे सकते हैं। और अब जो है स्लीव्स को जॉइंट करना है तो स्लीव्स के लिए एक स्लीव्स को निकालेंगे, स्लीव्स का राइट साइड जो है वो राइट साइड की तरफ को रखेंगे और रॉन्ग साइड को रॉन्ग साइड की तरफ को रखेंगे। इस तरह से मिडिल से करते हुए इस तरह से अब हमें सिलाई को लगा लेना है। तो देखिए सिलाई को लगा चुकी हूँ और इनके बाद जो है फिर हमें बॉटम में फोल्ड करते हुए फिर सिलाई को लगाना है। जो बॉटम में आएगा ना, इसी में हमें फोल्ड करते हुए सिलाई को लगा लेना है। और नेक को भी इस तरह से मैं कच्ची सिलाई को लगा चुकी हूँ, आप लोग भी लगा लीजिएगा या फिर हैंड स्टिच करना है चाहे तो हैंड स्टिच भी कर लीजिएगा। और अब जो है स्लीव्स भी मेरा कंप्लीट हो गया है। इनके बाद जो है यहाँ पे फिटिंग की सिलाई को देंगे। तो अच्छा से यहाँ पे मिलाते हुए जो है इसमें फिटिंग की सिलाई को लगाना है। जितना भी आपका साइज है इसी हिसाब से आप यहाँ पे सिलाई को लगा लीजिएगा। अगर आप बिगनर हैं तो आप पहले यहाँ पे चौक से जो है लाइन को लगा लीजिएगा, मार्किंग कर लीजिएगा। इनके बाद यहाँ पे आप सिलाई को लगाइएगा, नहीं तो टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा। तो बिगनर जो है वो इसी तरह से कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे सिलाई को लगा चुकी हूँ। देखिए इस तरह से हम लोग का नेक भी बन गया है और ये सूट को भी सीधा कर लिए हैं। अब जो है बॉटम में भी हमें इस तरह से फोल्ड करते हुए हमें बॉटम में भी पूरे सिलाई तो आप लोग लगा लीजिएगा।
लगा लेना है।
इनके बाद अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल में अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लीजिएगा और साथ ही घंटे का ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि हर नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन को जो है वो आप लोग सबसे पहले पाएँ।